हेलो दोस्तों, नमस्ते। जैसा कि आप सभी को पता है, राजस्थान सब इंस्पेक्टर भर्ती 2021 काफी टाइम से विवादों के अंदर है और लगभग 100 से ज्यादा जो है आरोपी इसके अंदर गिरफ्तार हो चुके हैं। पेपर लीक और धांधली की जो है सारी हदें पार हो चुकी है। और अब दोस्तों आप सभी को पता है सभी विद्यार्थियों को Good News मिलने वाली है। ऐसा ही भर्ती जो है कब तक रद्द हो रही है दोस्तों, क्या इसके संकेत है, पूरी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों एक और बड़ी अपडेट है नई भर्ती को लेकर। आपको पता है लगभग तीन साल हो चुके हैं इस भर्ती को और नए जिले भी बन चुके हैं, तो नई वैकेंसी यहाँ पर आपकी आ रही है। आप तैयार हो जाइएगा दोस्तों, आप इंतजार मत कीजिएगा। कब तक आने वाली है, कितने पदों पर आ सकती है, कब से फॉर्म शुरू हो रहे हैं, वो भी यहाँ पर चर्चा करेंगे। सारी चीजें आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है दोस्तों, क्योंकि रोजाना इस तरीके के वीडियो नहीं आते हैं यहाँ पर, और ये मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए। तो सबसे पहले तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे जो है इससे संबंधित अपडेट आपको मिलती रहे। और दूसरी बात दोस्तों, telegram चैनल को जरूर यहाँ पर जो है ज्वाइन कर लेना, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, telegram में जाकर सर्च कर लेना, ताकि यहाँ पर जो है दोस्तों कई बार वीडियो नहीं आ पाते हैं तो यहाँ पर आपको अपडेट मिल जाती है, तो सर्च कर लेना Study With mk। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर चलते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो ये सारी जानकारी आपने देख भी ली होगी, लेकिन यहाँ पर फिर से मैं आपको बताना चाहता हूँ। बैठक हुई थी दोस्तों, आपको पता है एसओजी ने जो है कई सारी गिरफ्तारियां की, फिर सरकार को भी यहाँ पर जो है इसके बारे में अवगत कराया कि बड़े स्तर पर धांधली हुई है और लोग अभी भी पकड़े जा रहे हैं। आपको पता है दोस्तों रोजाना एक दो एक दो आरपीएससी के जो यहाँ पर जो है सदस्य वगैरह है सबको यहाँ पर पकड़ लिया गया है जिन जिन्होंने यहाँ पर धांधली की है। इसके अलावा दोस्तों आपको पता है अभी कोटा से जो है यहाँ पर एक और जो आरोपी को है यहाँ पर पकड़ा गया है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो है इससे पहले यहाँ पर बैठक के जो है यहाँ पर एक कमेटी बनाई गई थी कुछ मंत्रियों के साथ में दोस्तों, तो उनमें जो है जोगाराम जी जो है इनके अध्यक्ष थे। और यहाँ पर जो है एक बैठक जो है खत्म हो चुकी है, दस अक्टूबर को फिर से बैठक होने वाली है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो सात तारीख को बैठक हुई है उसमें बताया गया है कि यहाँ पर जो है Good News मिलने वाली है। जोगाराम जी ने कहा कि Good News मिलने वाली है और आपकी जो वैकेंसीज है यहाँ पर रद्द होने की पूरी संभावना है दोस्तों। यहाँ पर देखते हो कमेटी ने ऐसा ही भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी मान ली है, तो मान ली है तो इसका मतलब रद्द होगी भाई, क्योंकि गड़बड़ी मान ली है तो रद्द होना ही एक अंतिम विकल्प है, क्योंकि मंत्री बोले Good News है इसी हफ्ते देंगे। देख सकते हो दोस्तों। तो यहाँ पर ये सारे जो अपने एसओजी वीके सिंह जी है एसओजी के, ठीक है ना, इसके अलावा मंत्री महोदय, सारे जो पुलिस विभाग के आला अफसर है, मुखिया है, है ना, सरकार के मुखिया है, ये सब इसके अंदर जो है शामिल हुए थे और इन्होंने ये निर्णय लिया था कि भाई जो है बड़े स्तर पे गड़बड़ी हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों ऐसा ही भर्ती रद्द को लेकर कमेटी की बैठक भी यहाँ पर खत्म हो चुकी है। अब जो है आपकी दस तारीख को यहाँ पर जो है बैठक होने वाली है दोस्तों, और उसमें मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है ये भर्ती आपकी निन्यानवे परसेंट संभावना है रद्द होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इतने बड़े स्तर पर अगर धांधली हुई है तो फिर रद्द हो जाना चाहिए, क्योंकि इतने दिनों में दूसरी वैकेंसी भी होकर कंप्लीट हो जाती, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर देखते हो सरकार ने भी प्रेस नोट जारी किया था, संसदीय कार्य मंत्री, यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इसके संबंध में जो है सरकार का जो सोशल मीडिया है उसके माध्यम से यहाँ पर देखते हो लीक होना, माफिया हावी होना, परीक्षा में डमी कैंडिडेट बिठाना, अनुचित साधनों का प्रयोग कर नौकरी पाना, ये सारी चीजें इसमें सामने आई है, कलंकित करने वाली घटनाएं हैं। और इसको लेकर यहाँ पर देखते हो सौ से अधिक जो है यह आंकड़ा पहुंच चुका है और आपको पता आठ सौ उनसठ की तो भर्ती है, ठीक है ना। अब पता नहीं और कितने के है ना, तो वो तो देखो राम जाने, है ना। चलिए।
अब आगे देखो दोस्तों, इसके अंदर भी बता रखा है, ये सारी चीजें मैंने बता दी है और ईओआरओ के बारे में बताऊँगा आपको। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपकी जो नई वैकेंसी है, नई वैकेंसी आपकी ऐसे मानो दोस्तों ज्यादा समय नहीं दिया जाएगा आपको, क्योंकि ये भर्ती 2021 की है आपकी, तीन साल वैसे ही आपको हो चुके हैं इसको। अगर ये रद्द हो जाएगी तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा लगभग एक हफ्ते के अंदर ही, क्योंकि सारी चीजें तैयार है, सारी चीजें तैयार है। आठ सौ उनसठ पद ये हो गए, इसके अलावा और भी जो पद है वो सारे जो है यहाँ पर मिला के जो है लगभग मैं मान सकता हूँ हजार प्लस आपकी वैकेंसी आएगी और बहुत बड़ी आज तक नहीं आई हजार पद, सोने पे सुहागा हो जाएगा। तैयारी आपकी चली रही है और तैयारी मजबूत कर लेना और आराम से फालतू की इधर उधर बातों में ध्यान मत देना। यहाँ पर देख लो दोस्तों, पूरा कोर्स हमने तैयार कर दिया इसका, पेपर फर्स्ट पेपर टू आपको मिलेगा बिल्कुल आराम से, लाइव प्लस रिकॉर्डेड दोनों प्रकार से टेस्ट सीरीज पूरी टॉपिक वाइज, वो भी आप जाके यहाँ पर देख लेना। और अभी जो है कम प्राइस पे दिया जा रहा है क्योंकि वैकेंसी आने के बाद आपको पता है दोस्तों प्राइस बढ़ जाते हैं, तो एप्लीकेशन Download कर लेना। जल्द ऑफलाइन बेच भी आपके शुरू हो जाएंगे, जो बच्चा ऑफलाइन जुड़ना चाहता है दिए गए नंबरों पर संपर्क कर लेना, चौरानवे छह सौ अट्ठासी चार सौ छत्तीस पे डिटेल आपको मिल जाएगी। नोटिफिकेशन आते ही ऑफलाइन बेच शुरू हो जाएंगे। ऑनलाइन लेना चाहते हो जल्दी से आप ले लेना दोस्तों, एप्लीकेशन Download कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं जो भी चीज बताता हूँ एकदम सही आपको बताता हूँ, क्योंकि दोस्तों पूरी संभावना प्रबल लग रही है यहाँ पर भर्ती रद्द होने की। और आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, ये बैठक के अंदर पूरी चीजें बता दी है और दस तारीख को जल्दी ही यहाँ पर बैठक आपकी होने वाली है। दस तारीख को जो बैठक होगी उसके अंदर जो है ये निर्णय लिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों युवा आहत है, बेरोजगार आपको पता है कितने धरना प्रदर्शन कर रहा है इस भर्ती को लेकर। और मैंने भी देखा है दोस्तों कि उसी दिन उसी दिन जो है आपको पता है पेपर इधर उधर हो गए थे और आप देखो नॉर्मलाइजेशन किस तरीके से अंक घटाए। एक मेरा साथी है, उसके दोस्तों जो सेकंड दिन वाली यानी चौदह तारीख वाला जो पेपर था उसमें लगभग काफी नंबर कम कर दिए उसके, जिसकी वजह से वो रह गया। और वैसे ही जो ये लीक वाले हैं इनकी वजह से कई लोग ऐसी मेहनत की, उन्होंने दौड़ की है ना, उन्होंने पता नहीं क्या क्या यहाँ पर दुख सहन किए, उसके बाद में दोस्तों फिर भी उनको जो है इस तरीके से दिन देखने पड़ते हैं, तो ये बहुत बुरा है भाई, ठीक है ना। ऐसे अच्छा तो भर्ती निकालनी नहीं चाहिए थी, ठीक है ना, क्योंकि अगर ढंग से नहीं हो पा रही है तो क्या मतलब है। और मैं सरकार का धन्यवाद देना चाहता हूं, जांच एजेंसियों को धन्यवाद देना चाहता हूं, अपने जो भी सरकार के मंत्री महोदय हैं, सब जो भी इसमें सहयोग कर रहे हैं उनको बहुत बहुत दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं। लाखों बच्चों की दुआएं मिलेगी, क्योंकि इतने बड़े स्तर पे अगर धांधली नहीं होती, एक दो होती तो अपन भी मान सकते थे। अब सवाल ये आता है कि जो बाकी जो बच्चे हैं, सवाल ये आता है कि जो बाकी बच्चे हैं यहाँ पर उनका क्या होगा। कहने का मतलब हाँ देखो पूरे आठ सौ उनसठ तो मैं भी मानता हूं, आप भी मानते हो कि यहाँ पर धांधली से नहीं लगे हैं, है ना। यहाँ पर देखो दोस्तों, क्योंकि मेहनत भी की है उन्होंने और मुझे पता है एक नौकरी पाना कितना कठिनाई का काम होता है, और उन बच्चों ने भी जिनको मान लो अलग से पहले उन्होंने नौकरी ज्वाइन कर रखी थी वो भी उन्होंने छोड़ी है, नहीं छोड़ी गया इसके चक्कर में भाई ऐसा ही कोई मान लो कांस्टेबल था तो उन्होंने एसआई का पद के लिए उसको उधर अपना त्याग पत्र दिया है ना, रिजाइन दिया। तो कई सारी चुनौतियां उनके सामने है। लेकिन मैं सरकार को यह भी कहना चाहता हूं कि भाई जो बच्चे जिन जिनका वास्तविकता के अंदर सिलेक्शन हो रखा है उनके साथ कुठाराघात नहीं होना चाहिए, यह मेरी भी मांग है, मैं यहाँ भी आपको बोल रहा हूं। उनको कुछ ना कुछ यहाँ पर जो है फायदा दिया जाए, वो अपने स्तर पे सरकार कुछ भी कर सकती है, चाहे एज की बात करें या फिर उनको कुछ बोनस अंक वगैरह या कुछ भी उनको दे सकते हैं, है ना। देखो एक तरीके से ये प्रॉपर्टी काम हो सकता है, ऐसे तो नहीं कि देखो, और सरकार चाहे तो हो सकता है उनको जो है उनके अकॉर्डिंग कोई अलग उनके लिए सर्विस वगैरह रूल्स वगैरह कुछ तय कर सकते हैं, तो वो सब सरकार पे निर्भर करता है। लेकिन देखो दोस्तों, रद्द जो है इस भर्ती के अंदर बहुत बड़ा धांधली हुआ, रद्द होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि मैं पिछले तीन साल से इस भर्ती के साथ में खड़ा हूं पल पल की। उसी दिन हमने वीडियो डाला था कि भर्ती का पर्चा लीक हुआ था बीकानेर के अंदर, लेकिन सरकार के जून भी नहीं रहेंगी थी उस समय। लेकिन अब जो है ये आप सोच रहे हो दोस्तों कितना बड़ा अपनी जो है यहाँ पर ये पूरे भारत के अंदर हो रही है, थानेदार की भर्ती जो है राजस्थान में रद्द हो रही है। और कहने का मतलब दोस्तों इतने सारे लोग पकड़े जा रहे हैं आए दिन, है रोज नया नया आ रहा है भाई। अभी कोटा से पकड़ के लाए हैं, हैं फिर कभी आरपीएससी से पकड़ लेते हैं, कभी सदस्य को पकड़ लेते हैं, तो फिर क्या बाकी रह गया है, फिर तो कुछ बचा ही नहीं है, है ना। फिर भी अगर सरकार रद्द नहीं करती तो भाई ये बहुत बड़ी कमजोरी है। और कहने का मतलब देखो दोस्तों, युवाओं को जब भी यहाँ पर जो है एक तरीके से उनको जो है एक न्याय मिलेगा, क्योंकि मैं ये नहीं कहता हूं कि जो बच्चे लगे हुए हैं वो ईमानदारी से भी लगे हुए हैं, ऐसी बात नहीं कि सारे के सारे मैं बार बार बोल रहा हूं, लेकिन आपको पता है इधर लाखों बच्चों को आघात पहुंचेगा। जो बच्चे बेचारे पॉइंट से रह गए, पॉइंट से जो रह गए हैं उनका क्या होगा। इतने लोग जो है, ये सौ लोग जो है, अगर ये नहीं होते तो बच्चे भी तो सिलेक्शन होता उनका भी तो। अब जो लगे हुए हैं वो इस पार एक पॉइंट से लगे हुए हैं और इस पार जो है एक पॉइंट से रह गए। वो इस पॉइंट से क्यों रहे हैं? क्योंकि ये जो लोग हैं बेईमान करने वाले, ये खा गए उनकी सीटों को, नहीं तो वो भी इधर आरपीए में आ जाते, एक पॉइंट के वजह से रह गए। तो इसीलिए मैं ये चीजें बिल्कुल यहाँ पर कहना चाह रहा हूं, सरकार उचित निर्णय ले, और ये समय आ गया उचित निर्णय लेने का, क्योंकि बिल्कुल अगर देखो युवा उसी तरफ रहता है जिस तरफ सरकार उनके हित में बात करती है, और आजकल जो भी सरकार बनती है युवाओं से बनती है, आपको पता है, है ना। तो इसीलिए मेरा कहना यह है कि जो है निर्णय लिया जाए, उचित निर्णय लिया जाए, युवा हित के अंदर निर्णय लिया जाए, ताकि युवाओं को भी फायदा हो। और कहने का मतलब और भी जो है भर्ती जो है बड़ी यहाँ पर वैकेंसी जारी होनी चाहिए, ताकि और भी बेरोजगार यहाँ पर लाभ ले सके। दूसरी बात, जो यहाँ पर लगे हुए हैं उनके लिए कुछ ना कुछ अच्छे से जो है नियम एक बनाए कि भाई किस तरीके से उनको फायदा हो सकता है, उनके भी दिल पे आघात नहीं पहुंचे कि यार इतने साल दो साल हो गए, नौकरी लग गए, सितारे लग गए, अब पता नहीं क्या वापस। क्योंकि देखो दोस्तों ये चीजें गलत है बिल्कुल। इससे अच्छा तो देखो उस भर्ती को होना ही नहीं चाहिए था मेरे हिसाब से तो, कि इस तरीके से धांधली अगर हो रही है उसमें तो उसी समय तत्कालीन सरकार को भी ध्यान रखना चाहिए था इन चीजों का। बाकी देखते हैं, लेकिन अब जो है अपने को ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल ये रद्द होने के कगार पे है और खुद गड़बड़ी मान रहे हैं। देखो बाबूलाल जी खराड़ी है, सभी जो है यहाँ पर मंत्रियों को लिया गया था इसके अंदर, और अपने जोगाराम जी को इसमें अध्यक्ष बनाया गया था, और इन्होंने भी माना है कि भाई वास्तव में के अंदर जो है बड़े लेवल पे ये इस साख को खतरा पहुंचा आरपीएससी को। सरकार के नौ दस महीने हो गए, तो सरकार बड़ा एक्शन यहाँ पर ले सकती है, और आप जो है तैयारी में लगे रहना। सबसे बड़ी बात मैं यही बता रहा हूं आपको।
भर्ती देखो रद्द हो जाएगी, बाई चांस नहीं भी होती है, फिर भी दोस्तों नई भर्ती तो आपकी हंड्रेड परसेंट आई जाएगी, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। क्योंकि दोस्तों आपको पता है अठारह में आई थी, इक्कीस में आ गई, और अब आप वैसे ही तीन साल जोड़ लो, इक्कीस में आई तो चौबीस में वैसे ही आना है, रद्द भी नहीं होती तो भी आती भर्ती तो, लेकिन रद्द होगी तो ज्यादा पदों पर आएगी, बस फायदा ही है। तो तैयारी कर लो, और इस बार एक परसेंट भी धांधली नहीं होगी भैया, क्योंकि सब जो बड़े बड़े मगरमच्छ मछलियां है ना, सबको पकड़ लिया इसके अंदर, जो कई लंबे समय से धांधली कर रहे थे, अब नहीं होगी। अब तो दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पिएगा। कोई सोच रहा है कि मैं धांधली करने की सोच रहा हूं, तो वो पहले ही जो है हथियार डाल देगा भैया, समझ रहे हो। तो इसीलिए दोस्तों, और बिल्कुल ये ज्वाइन कर लेना, एप्लीकेशन Download कर लेना, तैयारी शुरू कर देना। और बिल्कुल सरकार का मैं पुनः धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूंगा कि इस तरीके से जो है अगर ऐसी चीजें अगर सरकार इस तरीके से जो है कोई एसआईटी वगैरह ऐसे गठित करती है तो युवाओं को फायदा होता है बिल्कुल। ऐसे जो है बेईमान लोग पकड़ी में आते हैं, ठीक है ना, और युवाओं को सरकार पे भरोसा रहता है बिल्कुल। और मैं एसओजी के जो वीके सिंह जी है वो तो देखो फैन हो गए युवाओं के, क्योंकि इतना बड़ा उन्होंने जो है ये पर्दाफाश किया है, पता नहीं कौन कौन से ऑपरेशन चला रही है। rajasthanपुलिस का भी तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने भी देखो अभी वो डॉक्टर फिक्सेड है ना, तो कैंडिडेट का नाम जो है वर्षा था, तो वर्षा के जो पानी को लीकेज रोकने के लिए डॉक्टर फिक्सेड चलाया उन्होंने, है ना। इस तरीके से जो है कई आरोपियों को पकड़ा। तो बिल्कुल मैं सैल्यूट करता हूं अपनी rajasthanपुलिस को भी, और जो है अपने सरकार है राजस्थान सरकार, क्योंकि इस तरीके से बाहर निकाल रही है इन चीजों को, युवाओं का विश्वास बढ़ रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।